नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके पसंदीदा होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल पे। मैं डॉक्टर विपुल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमने शुरू की थी श्रृंखला नोसोड्स एंड सार्कोड्स की। हम इस श्रृंखला के आखिरी पड़ाव पे हैं और दो तीन जो वीडियोस आएंगे वो बॉवेल नोसोड के बारे में आएंगे। इसके बाद में हमारी ये श्रृंखला खत्म हो जाएंगी। तो आपको ये तीन चार वीडियोस कंटिन्यूसली देखना है क्योंकि आपको बॉवेल नोसोड्स के बारे में जानकारी लेनी है। अब ये बॉवेल नोसोड आखिर है क्या और क्यों लोग इसे कम इस्तेमाल करते हैं, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी भी आपको ऑनलाइन देखने को नहीं मिलेंगे। आप यदि वीडियो सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो आपको वीडियोस भी बहुत ज़्यादा इसके देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि लोग इस्तेमाल ही कम करते हैं, क्योंकि वो समझ ही नहीं पाते हैं कि इनका आखिर यूटिलिटी कैसी है, इसे इस्तेमाल कैसे करना है। तो इस श्रृंखला में मैं आपके पूरे डाउट बॉवेल नोसोड से रिलेटेड क्लियर करूंगा। One of the most powerful nosodes है और ये नोसोड का एक सब ग्रुप है। यह मैं क्यों कह रहा हूँ ये आपको आगे हम जब डिस्कस करेंगे इसमें आपको समझ जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के, बिना किसी आ, हो हल्ले के हमारा डिस्कशन शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध रहेगा कि यदि आपने मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों, बात कर रहे थे बॉवेल नोसोड्स के बारे में और मैंने कहा कि ये नोसोड का सब ग्रुप है। क्यों? नोसोड्स जो होते हैं वो डिजीज प्रोडक्ट से बनाई हुई होम्योपैथी की दवाई है। सबसे पहले नोसोड्स का टर्म कॉइन किया था डॉक्टर हेरिंग ने और आ, उन्होंने नोसोड्स इंट्रोड्यूस भी किए होम्योपैथी में। अब जब उन्होंने नोसोड्स इंट्रोड्यूस किए तब होम्योपैथिक फ्रेटर्निटी दो खेमों में बढ़ गई थी। कई डॉक्टर्स ऐसे थे जो उनके फेवर में थे और कई डॉक्टर्स ऐसे थे जो उनके अपोज में थे। जो फेवर में बहुत से अच्छे स्टालवर्ड्स थे जिन जिनमें नाम आता है डॉक्टर जेसी बर्नेट का, डॉक्टर एच सी एलन का, doctor Swan, doctor Forbister, doctor Bach और डॉक्टर पैटरसन। इन तरह के उस समय के बहुत ही फेमस डॉक्टर्स, होम्योपैथिक डॉक्टर्स थे जो डॉक्टर हेरिंग के सपोर्ट में आए कि no, nosodes are very good medicine और हमें होम्योपैथी में यूज करना चाहिए। लेकिन कुछ डॉक्टर्स ऐसे भी थे जो इसके अपोज में थे और वो नहीं चाहते थे कि नोसोड्स होम्योपैथी में इंट्रोड्यूस हो, क्योंकि वो नोसोड्स को वैक्सीन की तरह देखते थे। अब नोसोड्स इंट्रोड्यूस हो गए, यूज होने लग गए, उसके बाद में इसका रिसर्च चालू हुआ। अब इसमें बॉवेल नोसोड का जो रिसर्च है वो मेनली दो लोगों द्वारा हमें होता हुआ देखने को मिलेगा। बॉवेल नोसोड के लिए दो होम्योपैथिक डॉक्टर्स हैं मेनली जिनको जि, जिनको homeopathic fraternity life time obliged रहेंगी। एक है डॉक्टर एडवर्ड बैच और दूसरा है doctor John Pattinson. Edward Bach अठारह सौ छियासी से उन्नीस सौ छत्तीस तक जीवित थे और जॉन पैटिंसन अठारह सौ नब्बे से उन्नीस सौ पचपन तक के जीवित थे। तो ये उनका लाइफ टाइम आ, उनका जीवनी थी। तो इनिशियली जो रिसर्च चालू की वो डॉक्टर एडवर्ड बैच ने शुरू की। वही एडवर्ड बैच जिन्होंने Bach flower medicine homeopathic fraternity को दी है, जिनका एक्सटेंसिवली यूज हमें होता हुआ देखने को मिलता है और बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। वही होम्योपैथिक फ्रेटर्निटी बॉवेल नोसोड्स को कैचअप करने में कहीं फेल हो गई, इसे समझने में कहीं फेल हो गई, इसलिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल इन दवाइयों का नहीं कर रही। ये one of the most powerful nosodes है। एडवर्ड बैच एक बैक्टीरियोलॉजिस्ट थे, एलोपैथिक डॉक्टर थे, उस समय के बैक्टीरियोलॉजिस्ट थे और बहुत इनका नाम था। तो ये कई जगहों पे जाते थे और रिसर्च पेपर्स में खुद के केसेस बताते थे और बताते थे किस तरह से उन्होंने बॉवेल नोसोड डेवलप किया और किस तरह से फिर आ, इन्हें रिजल्ट मिले। तो सबसे पहले जो है डॉक्टर एडवर्ड बैच ये बॉवेल नोसोड को पोटेंटाइज नहीं किया करते थे, वो उन्हें ऑटोजिनस वैक्सीन फॉर्म में दे दिया करते थे। मतलब आइसोलेट किया बैक्टीरिया को, उसको कल्चर किया और वैक्सीन के फॉर्म में डायरेक्टली दे देते थे। होम्योपैथिक प्रिपरेशन उनका नहीं बनाते थे और ऐसे देके भी उनको काफ़ी अच्छे क्योर मिलते थे, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलते थे। लेकिन बाद में जब उन्हें होम्योपैथी के बारे में पता चला, उन्होंने दवाइयाँ पोटेंटाइज करना शुरू की, तो उन्होंने ये जो बॉवेल नोसोड्स थे, जो बैक्टीरिया था, उन्हें भी पोटेंटाइज करके यूज़ करना शुरू किया और फिर पेशेंट्स को क्योर करना शुरू किया with help of bowel nosode medicine. Doctor Patterson जो है वो डॉक्टर एडवर्ड बैच के को वर्कर थे और बैच के साथ में स्टडी किया करते थे। तो डॉक्टर एडवर्ड बैच की जब डेथ हो गई नाइनटीन थर्टी सिक्स में, तो उसके बाद में ये स्टडी कैरी फॉरवर्ड की डॉक्टर पैटरसन ने और उन्होंने बॉवेल फ्लोरा के ऊपर बहुत ही ज़्यादा वर्क किया। स्पेशली उनका बिहेवियर, बॉवेल फ्लोरा किस तरह से हेल्दी पर्सन के अंदर बिहेव करती है, किस तरह से पोटेंटाइज ड्रग्स के अंदर बिहेव करती है और किस तरह से बीमारी में बिहेव करती है, इनके बारे में बहुत ही एक्सटेंसिव स्टडी डॉक्टर पैटरसन की हमें देखने को मिलती है। ये स्टडी कितने दिन चली? तो ये स्टडी डॉक्टर पैटरसन की जो स्टडी है वो स्टडी है बीस साल की और उन्होंने लगभग बीस हजार स्टूल के सैंपल्स एग्जामिन किए थे इस स्टडी को कंडक्ट करने के लिए। तो एक्सटेंसिव रिसर्च उन्होंने की थी और बहुत ही ज़्यादा मेहनत के बाद में उनके जो फाइंडिंग्स है वो बॉवेल नोसोड के फॉर्म में हमें आज दिया था। तो पैटरसन का इतने सालों का जो अनुभव था उसका कंक्लूजन क्या था? तो उनका कंक्लूजन एक ही था कि जो हमारी बॉवेल फ्लोरा होती है, जो हमारे इंटेस्टिनल फ्लोरा होती है, वो डिजीज के अंदर हमें चेंज होती हुई देखने को मिलती है और होम्योपैथिक मेडिसिन के एक्शन के अंडर भी ये फ्लोरा हमें चेंज होते हुए देखने को मिलती है। ये उनका बेसिक कंक्लूजन हमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं बॉवेल नोसोड की। ये बॉवेल नोसोड आखिर है क्या? बॉवेल नोसोड वो दवाइयाँ है जो हमें आ, हमारे इंटेस्टाइन के अंदर, गट के अंदर जो नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया होता है उनको हम आइसोलेट करते हैं, कल्चर करते हैं, उन्हें पोटेंटाइज करके जब देते हैं तो उन्हें हम बॉवेल नोसोड का नाम दिया करते हैं।
तो ये आपको समझ में आ गया होगा ये सब ग्रुप क्यों है, क्योंकि इसमें सिर्फ इंटेस्टिनल फ्लोरा से जो बैक्टीरिया आते हैं उन्हें आइसोलेट करके पोटेंटाइज किया गया है। सभी बैक्टीरिया या सभी डिजीज प्रोडक्ट हमें इसके अंदर देखने को नहीं मिलते, इसीलिए बॉवेल नोजोड एक नोजोड का सब ग्रुप हम मान सकते हैं। ठीक है, अब सिम्टम्स जो होते हैं इसके, ये काफ़ी डीप एक्टिंग होती है मेडिसिन्स और कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन्स होती है, तो ये ये बहुत ही पावरफुल मेडिसिन होती है, तो इन्हें ऐसे ही रूटीनली यूज़ करना भी थोड़ी गलत बात होती है। तो अब इसे यूज़ कैसे करना है इसको लेके भी कई लोगों के मन में संभ्रम होता है कि आखिर इसे कैसे यूज़ करना है। तो बेसिकली होम्योपैथिक पेशेंट्स को दो ग्रुप में बांट लेना चाहिए हमें, नए पेशेंट्स और पुराने पेशेंट। यदि नए पेशेंट है कोई जिनके अंदर हमें डेफिनेट पिक्चर देखने को मिल रहा है, डेफिनेट सिम्टम्स देखने को मिल रहा है कि हाँ ये पेशेंट यार सोरा की माइजम को बिलोंग करता है, लेकिन हम एक रेमेडी आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं, हमें ग्रुप ऑफ मेडिसिन के सिम्टम्स उस पेशेंट के अंदर देखने को मिलते हैं। जैसे कि यदि कोई पेशेंट है जिसके अंदर सल्फर, कलकेरिया कार्ब और ग्रेफाइटिस तीनों के ही सिम्टम्स देखने को मिल रहा है और हम आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं कि उसे कौन सी मेडिसिन देना है, तो ऐसी कंडीशन में बॉवेल नोजोड काम आती है मॉर्गन प्योर, जो कि पैटरसन ने डेवलप की थी। तो इस तरह के ग्रुप ऑफ सिम्टम्स को कवर करने में हम नए पेशेंट में डायरेक्टली बॉवेल नोजोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका दूसरा एग्जांपल, यदि कोई और पेशेंट आता है जिसके अंदर बहुत सारे सिम्टम्स है, हमें लग, कभी लग रहा है कि ये मक्सॉल का है, कभी लग रहा है कि ये फास्फोरस का है, कभी लग रहा है कि ये सिलिशिया का है, ऐसे ग्रुप ऑफ सिम्टम्स हमें मक्सॉल, फास्फोरस, सिलिशिया के ग्रुप के देखने को मिल रहा है, तो ऐसी कंडीशन में हम दे सकते हैं गार्टनर बैच नाम की बॉवेल नोजोड। तो इस तरह से हम बॉवेल नोजोड का इस्तेमाल करते हैं नए पेशेंट के अंदर। अब पुराने पेशेंट के अंदर बॉवेल नोजोड कैसे इस्तेमाल करते हैं? पुराने पेशेंट यानी वो पुराने पेशेंट जो ऑलरेडी होम्योपैथिक दवाइयाँ ले रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको इनिशियली बताया, डॉक्टर पैटरसन ने एक्सटेंसिवली रिसर्च किया था और उनका मानना था कि जो बॉवेल फ्लोरा है वो डिजीज में भी बदलती है और Homeopathic Medicine के एक्शन के अंदर भी हमें बदलती हुई देखने को मिलती है। तो यदि कोई पेशेंट ऑलरेडी Homeopathic Medicine ले रहा है तो उसका जो बॉवेल फ्लोरा है वो हमें चेंज होता हुआ देखने को मिलता है। इसीलिए हमें बॉवेल नोजोड के पुराने पेशेंट के अंदर वेरिंग रिजल्ट देखने को मिलते हैं। बहुत रूटीनली हम बॉवेल नोजोड ऐसे पुराने पेशेंट में नहीं देते और यदि देते भी हैं तो बहुत ही कम इसका रिपीटेशन हमें देखने को मिलता है और वेरिंग रिजल्ट है। और उनका ये भी मानना था कि नॉन फर्मेंटिंग बैसिलाई, यदि आप इंटेस्टिनल फ्लोरा को उनका एग्जामिन करते हो और उसमें नॉन फर्मेंटिंग बैसिलाई यदि पचास परसेंट से ज़्यादा हमें देखने को मिलता है तो उन्होंने क्लियर कट कहा है पैटरसन सर ने कि आप बॉवेल नोसोड का इस्तेमाल नहीं करें, यहाँ पे आपको कोई यहाँ पे रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो पचास परसेंट से कम यदि इंटेस्टिनल फ्लोरा में आपको नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया देखने को मिल रहे हैं तभी आपको बॉवेल नोसोड का इस्तेमाल करना है। अब स्टूल एग्जामिनेशन हम हर बार तो करते नहीं है, पेशेंट जब नया आता है और अगर हर एक को स्टूल एग्जामिनेशन कहा तो पेशेंट भी थोड़े असहज हो जाते हैं कि बीमारी क्या है और डॉक्टर हमें एग्जामिनेशन क्या करने को कह रहे हैं। तो it is better left to the better judgement of experienced homeopathic doctor कि उन्हें कब बॉवेल नोसोड देना है और कब नहीं देना है। लेकिन यदि आप किसी पुराने पेशेंट को बॉवेल नोसोड देने की सोच रहे हो लेकिन आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तब आप उसका स्टूल एग्जामिन करा के कंफर्म कर सकते हो कि नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया यदि पचास परसेंट से ज़्यादा है तो उसे वैसे ही असर नहीं आने वाला है, तो बॉवेल नोसोड का कोई ज़्यादा फायदा हमें ऐसे रोगियों के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। तो I hope ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर आपको समझ में आया होगा कि बॉवेल नोसोड आखिर है क्या, इसका डेवलपमेंट क्या कैसे हुआ, और एक दो जो एग्जाम्पल दिए उस पर से ध्यान में आया होगा कि इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो बेसिकली इसे हम एज एन इंटरकरेंट यूज कर सकते हैं। एज एन न्यू पेशेंट के अंदर यदि ग्रुप ऑफ सिम्टम्स हमें देखने को मिल रहा है, नहीं हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तब हम इन दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह के कुछ इंडिकेशन हमें देखने को मिलते हैं। मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये these are the medicine which are the most powerful nosodes, most powerful medicine है, बहुत ज़्यादा इसका रिपीटेशन हमें नहीं करना है। अब पोसोलॉजी की यदि बात कर लेते हैं तो हमें किस तरह से इस्तेमाल करना है, तो जहाँ पे मेंटल्स आपको बहुत ही ज़्यादा मैच होते हुए देखने को मिल रहा है, मेंटल से मैच हो रहा है, तब आपको मोस्टली हाई पोटेंसी यूज करनी होती है, वन एम टेन एम जैसी पोटेंसी आप जब बहुत ही मेंटल्स वगैरह मैच हो रहे हैं, बहुत ही पिक्चर परफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, तो आप हाई पोटेंसी यूज कीजिए। लेकिन यदि पैथोलॉजिकल केस है, पैथोलॉजी लेवल पे आपको इस्तेमाल करना है, तो आपको सिक्स सी पोटेंसी यूज करना होता है। तो ये एक बेसिक कंसेप्ट है। वहीं यदि कोई पेशेंट ऐसा आता है जिसके अंदर बहुत क्रॉनिक कंडीशन है लेकिन एक्यूट एक्सासर्बेशन कोई कंडीशन का देखने को मिल रहा है, जैसे कि एक्यूट ब्रोंकाइटिस हो गया और कोई पुरानी बीमारी है स्किन की, उसके ऊपर एक्यूट ब्रोंकाइटिस हो गया, ऐसी कंडीशन में यदि आपको कोई बॉवेल नोसोड यूज करना है तो thirty potency will be most suitable. तो अब अगले uh, दो तीन वीडियोस में बॉवेल नोसोड्स के बारे में बताऊंगा, बॉवेल नोसोड के लक्षण, उनका इंडिकेशन और उसे इस्तेमाल करने का तरीका, इन सभी के बारे में बताऊंगा। और उसके बाद में हमारी नोसोड की श्रृंखला जो है वो खत्म हो जाएंगी। तो I hope कि आपको ये इंट्रोडक्टरी लेक्चर बॉवेल नोसोड का अच्छा लगा होगा। काफ़ी रिसर्च की है मैंने, काफ़ी फैक्ट फाइंडिंग की है, तब जाके मैं आपके सामने ये वीडियो ला पाया हूँ।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बॉवेल नोसोड्स को समझने के लिए बिल्कुल बे बेहिचक मेरे वीडियोस को पूरी तरह से समझिए और बेहिचक इन दवाइयों को इस्तेमाल कीजिए। बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे क्लिनिकल प्रैक्टिस में। आई बी एस जैसी कंडीशन में, स्किन की कंडीशन में बॉवेल नोसोड्स जितना अच्छे रिजल्ट कोई शायद ही कोई होम्योपैथिक दवा देती हो, तो ज़रूर इस श्रृंखला को फॉलो कीजिए। Uh, मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह की कोई इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आपके सामने फिर से हाजिर होऊंगा। हाँ, आपको यदि कोई और जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। मैं कोशिश करूँगा कि उस विषय के बारे में आपको और इलेबोरेट करके समझा सकूँ। तो ये था हमारा आज का introductory lecture about bowel nosodes. I hope कि ये आपको पसंद आया हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।